नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। आज एक फरवरी दिन गुरुवार। खबरों के बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बिहार सरकार SC/ST वर्ग के विद्यार्थियों को दे रही है लाभ। राज्य सरकार के इस फैसले के बाद बिहार के कैंसर मरीजों को अब नहीं होगी परेशानी। आज से बदल रहे हैं ये नियम जो आपके जेब पर डाल सकते हैं असर। आज संसद में बजट होगा पेश, उससे पहले पीएम मोदी ने दी ये नसीहत। आज से शुरू हो रही बारहवीं की परीक्षा, इन बातों का परीक्षार्थी रखे ख्याल। चलिए बढ़ते बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। SSC में 5000 से भी अधिक पदों पर निकली भर्ती। SSC यानी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन में नौकरी करने की चाह रखने वाले युवाओं के लिए अच्छी खबर है। दरअसल SSC द्वारा पाँच पदों पर भर्ती निकाली गई है। इस भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया आज से ही शुरू है और आवेदन करने की अंतिम तारीख 28 फरवरी 2024 है। इच्छुक उम्मीदवार इसके आधिकारिक वेबसाइट ssc.nic.in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। इस भर्ती के लिए उम्मीदवारों के शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो सभी पदों के लिए अलग अलग शैक्षणिक योग्यताएं निर्धारित की गई हैं, जिनमें किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से दसवीं की परीक्षा या बारहवीं की परीक्षा पास की हो या स्नातक की डिग्री हासिल की हो। इस भर्ती के लिए उम्मीदवारों की आयु सीमा 18 वर्ष से लेकर 30 वर्ष के बीच होनी चाहिए। इस भर्ती के लिए आपको आवेदन शुल्क के रूप में सौ रुपए लगेंगे। हालांकि जो लोग SC/ST वर्ग से हैं या एक्स सर्विसमैन है या महिलाएं, उन्हें आवेदन शुल्क नहीं देने होंगे। इससे संबंधित अधिक जानकारी के लिए आप इसके आधिकारिक वेबसाइट पर जा सकते हैं। बिहार सरकार SC/ST वर्ग के विद्यार्थियों को दे रही है लाभ। बिहार में 112 राजकीय कल्याण छात्रावास का निर्माण बिहार सरकार द्वारा अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति समुदाय के शैक्षणिक विकास के लिए करवाया गया है। तो वैसे विद्यार्थी जो अपना संबंध SC/ST समुदाय से रखते हैं, वे इसका लाभ लेने के लिए आवेदन कर सकते हैं। इसकी जानकारी आईपीआरडी बिहार ने भी अपने सोशल मीडिया एक्स के आधिकारिक हैंडल पर शेयर की है। इस छात्रावास में नामांकन के लिए विद्यार्थियों से कोई शुल्क नहीं लिए जाएंगे। विद्यार्थी का नामांकन पिछली परीक्षा में प्राप्त अंक के आधार पर होगा। इस छात्रावास में विद्यार्थियों को आवासन के साथ साथ और भी कई अन्य सुविधाएं दी जाएंगी, जिनमें उन्हें 9 किलोग्राम चावल और 6 किलोग्राम गेहूं निःशुल्क दिया जाएगा। मुख्यमंत्री छात्रावास अनुदान योजना के तहत हर महीने हजार रुपए भी दिए जाएंगे। इस योजना का लाभ लेने के लिए विद्यार्थी को जरूरी है कि वह बिहार राज्य का स्थायी निवासी हो और SC/ST से अपना संबंध रखते हो, साथ ही राज्य में विद्यालय, महाविद्यालय या विश्वविद्यालय में पढ़ाई कर रहे हो। इस योजना से संबंधित अधिक जानकारी के लिए आप जिला के SC/ST कल्याण कार्यालय से संपर्क कर सकते हैं। आज से शुरू हो रही बारहवीं की परीक्षा, इन बातों का परीक्षार्थी रखे ख्याल। आज से बारहवीं बोर्ड की परीक्षा की शुरुआत हुई है। ऐसे में जो भी बच्चे इस बोर्ड परीक्षा में शामिल होने वाले हैं, यह खबर उनके लिए खास तौर पर है।
परीक्षा को लेकर जो भी guideline जारी किए गए हैं उसे ध्यान रखना बेहद ही जरूरी है। इन guideline के मुताबिक आज परीक्षा केंद्र पर समय से आधे घंटे पहले पहुंचे, नहीं तो परीक्षा केंद्र में जाने की अनुमति नहीं दी जाएगी। बीते कुछ सालों से बच्चों के जूता मोजा पहनकर जाने पर पाबंदी लगाई गई थी, लेकिन इस बार आप चाहें तो जूता मोजा पहनकर जा सकते हैं। परीक्षा केंद्र पर किसी भी तरह के इलेक्ट्रॉनिक गैजेट को ले जाना सख्त मना है, इसलिए Bluetooth, smart watch, earphone, calculator जैसी चीजें ना ले जाएं। ध्यान रखें कि परीक्षा केंद्र पर एडमिट कार्ड के साथ साथ इमरजेंसी के लिए पहचान पत्र के रूप में आधार कार्ड भी रख लें। साथ ही दो से तीन पेन, पेंसिल, स्केल आदि जरूरी चीजें भी रख लें। बता दें कि परीक्षा केंद्रों पर धारा एक भी लागू रहने वाली है। आज से बदल रहे ये नियम जो आपके जेब पर डाल सकते हैं असर। आज से नए महीने की शुरुआत हो चुकी है। ऐसे में जो कामकाजी या व्यापार से जुड़े लोग हैं उन पर कई नियम नए महीने की शुरुआत के साथ ही लागू होने वाले हैं जो आपके जेब पर असर डाल सकते हैं। इसमें सबसे पहले है फास्टैग से जुड़ा नियम, जिसके मुताबिक यदि आपने अपने फास्टैग अकाउंट का केवाईसी नहीं करवाया है तो आज से इसे ब्लैकलिस्ट किया जा सकता है। दूसरे नंबर पर जानेंगे आईएमपीएस से जुड़े नियम के बारे में, जिसके मुताबिक आरबीआई आम लोगों को राहत देने के लिए इनके नियम में बदलाव करने जा रही है। इस बदलाव के तहत आज से बिना बेनिफिशियरी का नाम जोड़े भी आप पांच लाख रुपयों तक की मनी ट्रांसफर कर पाएंगे। इसके अलावा जिन भी खाता धारकों का अकाउंट बैंक ऑफ बड़ौदा में है उन्हें झटका लग सकता है, क्योंकि बैंक ऑफ बड़ौदा द्वारा घोषणा करते हुए कहा गया है कि वे अब एक प्रतिशत तक की फीस क्रेडिट कार्ड के जरिए रेंट पेमेंट पर लेंगे, जो आज से प्रभावित किए जा सकते हैं। इसके अलावा आज से एलपीजी गैस सिलेंडर में भी बदलाव देखने को मिल सकते हैं। आज संसद में बजट सत्र होगा पेश, उससे पहले पीएम मोदी ने दी ये नसीहत। संसद का बजट सत्र शुरू हो चुका है। आज वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन संसद में बजट पेश करेंगी। बजट सत्र के कार्यक्रम को लेकर यदि बात करें तो सुबह आठ बजकर पंद्रह मिनट पर वित्त मंत्री अपने टीम के साथ फोटो सेशन में भाग लेंगी, जिन्होंने बजट 2024 को तैयार करने में मदद की थी। उसके बाद वित्त मंत्री राष्ट्रपति से मुलाकात कर बजट की मंजूरी के लिए आठ बजकर पैंतालीस मिनट पर मंजूरी लेंगी। फिर नौ बजकर पंद्रह मिनट तक वे संसद पहुंचेंगे और दस बजे कैबिनेट की बैठक शुरू होगी। बैठक के दौरान बजट को मंजूरी दी जाएगी। फिर ग्यारह बजे वित्त मंत्री 2024 का अंतरिम बजट पेश करेंगी। यदि आप भी बजट के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो संसद टीवी और दूरदर्शन के जरिए इसे देख सकते हैं। वहीं इसके शुरू होने से पहले पीएम मोदी ने मीडिया को संबोधित किया। अपने संबोधन के दौरान उन्होंने नसीहत देते हुए कहा कि विपक्ष सदन के दौरान हुड़दंग ना करे, अच्छी तरह से बहस करे। दस सालों में जिसको जो रास्ता सूझा उस प्रकार से संसद में सबने अपना कार्य किया है। जिनको आदतन हुड़दंग करने का स्वभाव बन गया है वो आदतन लोकतांत्रिक मूल्यों का चीरहरण करते हैं। बिहारी बर्थडे स्पेशल में आज हम बात करेंगे Pandit Buddhadev Dasgupta के बारे में। पद्म भूषण बुद्धदेव दास गुप्ता का जन्म आज के ही दिन 1933 में हुआ था। ये एक भारतीय शास्त्रीय संगीतकार और सरोद वादक थे। उन्होंने पंडित राधिका मोहन मोइत्रा से सरोद वादन सीखा था। भारत सरकार द्वारा उन्हें 2012 में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। इसके पूर्व उन्हें वर्ष 2015 में संगीत महासम्मान और बंगाल विभूषण से सम्मानित किया गया था।
उल्लेखनीय है कि वर्ष 2011 में उन्हें भारत सरकार द्वारा पद्मश्री की पेशकश की गई थी, लेकिन उन्होंने इसे बहुत देर हो चुकी है कहकर लौटा दिया था। तत्पश्चात उन्हें जनवरी 2012 में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। उन्हें उन्नीस सौ तिरानवे में संगीत नाटक अकेडमी पुरस्कार और 2011 में संगीत नाटक अकेडमी टैगोर रत्न से भी सम्मानित किया गया था। बिहार के गया जिले में इस वजह से हो रही डाइट और बायोमार्क सर्वे की शुरुआत। डाइट और बायोमार्क सर्वे की शुरुआत बिहार के गया जिले में शुरू हो चुकी है। इस सर्वे की जिम्मेदारी Indian Council of Medical Research के National Institute of Nutrition Hyderabad और Rajendra Memorial Research Institute Patna को सौंपी गई है। इस सर्वे के तहत बच्चों से लेकर बुजुर्गों तक का न्यूट्रिशनल वैल्यू निकाला जाएगा, जिसमें यह देखा जाएगा कि ये कितना, क्या और कितनी बार खाते हैं। गया के साथ साथ यह सर्वे kaimur, sitamarhi, छपरा, khagaria और katihar जिले में भी किया जाएगा। इस सर्वे के जरिए यह पता लगाया जाएगा कि जिले में कितने लोग एनीमिया और कुपोषण के शिकार हैं। सर्वे जिले में करीब छह महीने तक चलने वाले हैं। साथ ही इससे लोगों के वजन और डाइट का पता लगाने के साथ साथ कितने लोग बीपी से पीड़ित हैं, इसका पता भी लगाया जाएगा। इस सर्वे की मदद से हंगर इंडेक्स के पॉलिसी डिसीजन में भी मदद मिलेगी। इस दिन तक मिलेगी सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों को पोशाक और छात्रवृत्ति की राशि। राज्य में सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे को साइकिल, पोशाक और छात्रवृत्ति योजना का लाभ दिया जाता है। इसी के तहत एक सप्ताह में ही पहली से बारहवीं तक के बच्चों को साइकिल, पोशाक और छात्रवृत्ति की राशि का भुगतान बच्चों के बैंक खाते में किया जाएगा। इस योजना का लाभ केवल उन बच्चों को ही मिलेगा जिनकी क्लास में पचहत्तर प्रतिशत तक की उपस्थिति होगी। मेधा सॉफ्ट पोर्टल पर उन विद्यार्थियों को ही चिन्हित किया जा रहा है जिनकी उपस्थिति पचहत्तर प्रतिशत या उससे अधिक होगी। इसी आंकड़े को सूचीबद्ध करने के कारण राशि का भुगतान करने में थोड़ी देरी हुई है। हालांकि इस कार्य को समय पर करने को लेकर कई जिले भी सुस्त रहे, जिसके बाद एनआईसी को इसकी जिम्मेदारी सौंपी गई। राज्य सरकार के इस फैसले के बाद बिहार के कैंसर मरीजों को अब नहीं होगी परेशानी। कैंसर जैसी बड़ी बीमारी के लिए मरीजों को बिहार से बाहर दूसरे राज्यों का रास्ता देखना पड़ता है, लेकिन इन मरीजों को बिहार में ही अच्छी सुविधा दी जा सके, इसके लिए राज्य सरकार प्रयासरत है। इसी कड़ी में राज्य सरकार द्वारा फैसला लिया गया है कि वे दरभंगा के गंगवारा में बनने वाले अस्पताल को गले, गर्दन के साथ साथ मुंह के कैंसर रोग के विशिष्ट अस्पताल के रूप में विकसित करवाएगी। मंत्रिमंडल ने भी स्वास्थ्य विभाग के इस प्रस्ताव पर अपनी सहमति दे दी है। आपको बता दें कि होमी भाभा कैंसर अनुसंधान केंद्र muzaffarpur को दरभंगा के गंगवार अस्पताल को कैंसर अस्पताल के रूप में विकसित करने की जिम्मेदारी दी गई है। इस अस्पताल में स्वास्थ्य विभाग आवश्यक उपकरण, डॉक्टर और अन्य स्वास्थ्य कर्मियों की टीम को उपलब्ध करवाएगी। जब अस्पताल का संचालन शुरू होगा तब इसके रखरखाव की जिम्मेदारी भी होमी भाभा केंद्र को ही दी जाएगी। नवनियुक्त शिक्षकों को इन तीन जिलों में स्कूल हुआ आवंटित। राज्य में दूसरे चरण के तहत बिहार लोक सेवा आयोग से चयनित नवनियुक्त शिक्षकों को विद्यालय आवंटित करने की तैयारी की जा रही है। उम्मीद है कि विद्यालय आवंटन का यह काम सप्ताह भर में पूरा कर लिया जाए। बीते ही दिन नवादा, lakhisarai और khagaria जिले के लिए विद्यालय का आवंटन इन नवनियुक्त शिक्षकों के लिए किया जा चुका है। हालांकि शिक्षा विभाग के आदेश पर अन्य जिलों के विद्यालय आवंटन को लेकर यह काम तेजी से चल रहा।
जिन जिलों में स्कूल आवंटन नहीं हुए उनमें भोजपुर, nalanda, sheohar, shiekhpura, अरवल, jehanabad, बक्सर, munger, जमुई, सहरसा, बांका, अररिया, औरंगाबाद, गोपालगंज, sitamarhi, सुपौल, सिवान, बेगूसराय, भागलपुर, गया, madhepura, रोहतास, पूर्णिया, patna, muzaffarpur, vaishali, दरभंगा, samastipur, पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, kishanganj, kaimur, katihar, मधुबनी और saran जिला शामिल है। रेलवे अभ्यर्थियों के प्रदर्शन को देख patna के इन इलाकों में लागू हुई धारा 144। रेलवे में असिस्टेंट लोको पायलट की कम वैकेंसी से नाराज हजारों अभ्यर्थियों ने patna में हंगामा किया था। मामले को बढ़ता देख जिला प्रशासन ने बड़ा फैसला लिया है, जिसके तहत patna सदर व patna सिटी अनुमंडल में धारा 144 के तहत निषेधाज्ञा लागू कर दी गई है, जिससे अब इन इलाकों में रेलवे स्टेशन, रेलवे कार्यालयों, रेलवे ट्रैक और अन्य स्थानों पर प्रदर्शन, सड़क जाम, जुलूस, धरना और भड़काऊ भाषण जैसे गतिविधियों को प्रतिबंधित कर दिया गया है। यह प्रतिबंध 5 फरवरी तक लागू रहेगा। आपको बता दें कि रेलवे भर्ती को लेकर गुस्साए छात्र 29 जनवरी से ही विरोध कर रहे थे। उनका मानना है कि रेलवे बोर्ड ने छह साल बाद पूरे देश में केवल पाँच हजार छह सौ छियानवे असिस्टेंट लोको पायलट के पोस्ट पर ही वैकेंसी निकाली है। ये रिक्तियां काफी कम है, इसलिए वे प्रदर्शन के जरिए रिक्तियों को बढ़ाने की मांग कर रहे थे। आपदा से राहत के लिए राज्य सरकार की नई पहल। बीते ही दिन अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस नवीकृत राज्य आपातकालीन संचालन केंद्र का उद्घाटन सरदार पटेल भवन में देखने को मिला है। इसके उद्घाटन के साथ ही निर्णय समर्थन प्रणाली का शुभारंभ भी किया गया। बता दें कि इस सुविधा के तहत अब प्रदेश में आपदा प्रबंधन कार्यों का और भी बेहतर तरीके से निष्पादन किया जाएगा। इसका जिम्मा बिहार राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण और आपदा प्रबंधन विभाग को दिया गया है। इसे लेकर Nitish Kumar ने कहा है कि राज्य में जनता ने जब से सेवा करने का मौका दिया है, तब से हम लोगों ने आपदा प्रबंधन के क्षेत्र में बेहतर और महत्वपूर्ण काम किए हैं, जिससे लोगों को आपदा के समय तुरंत राहत पहुंचाई जा सके। हमारा मानना है कि राज्य के खजाने पर पहला अधिकार आपदा पीड़ितों का है। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे थावे मंदिर के बारे में। यह मंदिर बिहार राज्य के गोपालगंज जिले में स्थित है। पूरे भारत में बावन शक्तिपीठ है। यह मंदिर उन्हीं में से एक है। मंदिर के बारे के अंदर ही आपको एक अलग सा वृक्ष दिखाई देगा। यह वृक्ष किस वनस्पति परिवार का है, यह अभी तक स्पष्ट नहीं हो पाया है। इस मंदिर को लेकर कई मान्यताएं भी प्रचलित हैं। साथ ही कहा जाता है कि भक्त इस मंदिर में यदि कुछ भी सच्चे मन से मांगे तो उनकी इच्छा पूरी होती है। यहाँ पर प्रमुख प्रसाद के रूप में लोग पिरकिया चढ़ाते हैं। इस मंदिर तक आप रेलवे और सड़क के माध्यम से आसानी से पहुंच सकते हैं। मंदिर के आसपास मेले भी लगे मिल जाएंगे। यहाँ का वातावरण बेहद ही शांत है। यदि आप किसी धार्मिक स्थान पर घूमने का शौक रखते हैं तो यहाँ आ सकते हैं। सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी करने को लेकर बीपीएससी अभ्यर्थियों ने किया हंगामा। सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी करने की मांग बिहार में शिक्षक बहाली के दूसरे चरण के अभ्यर्थियों द्वारा लंबे समय से की जा रही है। इसे लेकर बीते ही दिन patna के मिलर स्कूल मैदान में प्रदर्शन भी देखने को मिला। इस प्रदर्शन में राज्य के कई जिलों से अभ्यर्थी पहुंचे थे। आपको बता दें कि चौदह हजार सात सौ बासठ पदों पर सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी करने की बात शिक्षा विभाग द्वारा कही गई थी। इस रिजल्ट को लेकर आयोग के अध्यक्ष और विभाग द्वारा अभ्यर्थियों को आश्वासन भी दिया गया था कि यह रिजल्ट जल्द ही जारी किया जाएगा। बावजूद इसके रिजल्ट निकलने को लेकर अभी तक कोई खबर सामने नहीं आई है।
प्रदेश के कई जिलों में बारिश की संभावना। बीते कुछ दिनों से बिहार में पटना समेत कई जिलों में अच्छी धूप देखने को मिल रही है, लेकिन आज से कई जिलों में आने वाले एक दो दिन तक बारिश की संभावना जताई गई है। मौसम विभाग के मुताबिक इस हल्की बूंदाबांदी से एक बार फिर से ठंड बढ़ सकती है। हालांकि फिलहाल पर्वतीय क्षेत्रों पर पश्चिमी विक्षोभ का प्रभाव के कारण पछुआ हवा पहले से कम हुई है, लेकिन बारिश के बाद ठंड का सितम बढ़ सकता है। हालांकि प्रदेश के कई जिलों में मौसम शुष्क भी रह सकता है। बात करें प्रदेश के तापमान की तो यहाँ का अधिकतम तापमान 18 से 20 डिग्री और न्यूनतम तापमान 8 से 10 डिग्री तक रहने वाला है। सड़क दुर्घटना में डेढ़ लाख रुपए तक के फ्री कैशलेस इलाज का घायल को मिलेगा फायदा। सड़क दुर्घटना में घायलों के तुरंत इलाज के लिए डेढ़ लाख तक के फ्री कैशलेस इलाज की घोषणा परिवहन मंत्रालय द्वारा की गई है। कई बार सड़क दुर्घटना के दौरान घायल हुए व्यक्ति के परिजन उसके इलाज के लिए पैसों को लेकर परेशान हो जाते हैं। कई बार तो पैसों के कारण घायल हुए व्यक्ति का सही समय पर इलाज न होने के कारण वे दम भी तोड़ देते हैं। इन्हीं मामलों को देखते हुए परिवहन मंत्रालय प्रस्ताव लेकर आया है, जिससे अब सहमति मिल चुकी है। बता दें कि यह प्रस्ताव कैशलेस इलाज की सुविधा संशोधित मोटर व्हीकल एक्ट 2019 का ही हिस्सा है। ये कुछ राज्यों में पहले से भी लागू है, लेकिन अब इसे पूरे देश में लागू करने की तैयारी है, ताकि सड़क दुर्घटना के दौरान घायल हुए व्यक्ति को गोल्डन आवर में किसी भी नजदीकी अस्पताल में सही तरीके से इलाज मिल सके। बिहार के आईपीएस प्रशांत किशोर यूपी में नया कार्यवाहक डीजीपी के पद पर हुए नियुक्त। उत्तर प्रदेश में बिहार के रहने वाले सीनियर आईपीएस प्रशांत किशोर को बड़ी जिम्मेदारी देते हुए नया कार्यवाहक डीजीपी नियुक्त किया गया है। बता दें कि बीते ही दिन विजय कुमार इस पद से रिटायर हुए, जिसके बाद सीनियर आईपीएस प्रशांत को इस पद पर मौका मिला। बिहार के सिवान जिले के हुसैनगंज के रहने वाले प्रशांत किशोर यूपी कैडर में 1990 बैच के आईपीएस अधिकारी हैं। ये यूपी सरकार में सबसे भरोसेमंद अधिकारियों में से एक है और इन्हें खास तौर पर अपराधियों और माफियाओं का एनकाउंटर करने के लिए भी जाना जाता है। इसलिए लोग इन्हें उत्तर प्रदेश में सिंघम के नाम से भी जानते हैं। भोजपुरी स्टार पवन सिंह ने सीएम नीतीश से की मुलाकात। बीते ही दिन बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar से भोजपुरी अभिनेता पवन सिंह ने मुलाकात की। इस मुलाकात के बाद चर्चा देखने को मिल रही कि पवन सिंह लोकसभा का चुनाव लड़ने की इच्छा को लेकर सीएम नीतीश से मुलाकात करने के लिए पहुंचे थे। जब मुलाकात के बाद वे बाहर निकले तो पत्रकारों ने पवन सिंह से Nitish Kumar से मुलाकात को लेकर सवाल किया, जिसके जवाब में उन्होंने कहा कि सब समय बताएगा। बता दें कि पवन सिंह और Nitish Kumar के मुलाकात के दौरान बीजेपी विधायक विनय बिहारी भी मौजूद थे। वहीं भोजपुरी इंडस्ट्री से मनोज तिवारी, दिनेश लाल यादव, निरहुआ और रवि किशन ने भी राजनीति में एंट्री मारी है। इसलिए पवन सिंह के राजनीति में आने की चर्चा भी तेज हो चुकी है। तेजस्वी यादव से वापस ली गई जेड श्रेणी की सुरक्षा। बिहार में नई सरकार के आने के बाद एक तरफ जहां सम्राट चौधरी और विजय कुमार सिन्हा की सुरक्षा बढ़ा दी गई है, तो वहीं दूसरी तरफ तेजस्वी यादव से जेड प्लस श्रेणी की सुरक्षा वापस ले ली गई है। विजय कुमार सिन्हा और सम्राट चौधरी को जेड श्रेणी की सुरक्षा दी गई है। इस संबंध में गृह विभाग द्वारा आदेश भी जारी किया गया है। अब तेजस्वी यादव को मंत्रीगण को दी जाने वाली सुरक्षा ही दी जाएगी। बता दें कि राज्य सुरक्षा समिति की बैठक में राज्य के विशिष्ट व्यक्तियों के सुरक्षा वर्गीकरण को लेकर बैठक आयोजित हुई थी। इस बैठक के दौरान राज्य सरकार के स्तर से saran के सांसद राजीव प्रताप रूडी को भी जेड श्रेणी की सुरक्षा देने का फैसला लिया गया है।
इंडिया गठबंधन से रिश्ता तोड़ने को लेकर सीएम नीतीश ने बताई यह वजह। इंडिया गठबंधन से नाता तोड़ने के बाद एनडीए में शामिल हुए सीएम नीतीश का बयान सामने आया है। दरअसल बीते ही दिन सीएम नीतीश पुलिस मुख्यालय पहुंचे थे, जहां अधिकारियों के साथ उनकी बैठक देखने को मिली। बैठक में शामिल होने के बाद जब वे मीडिया से रूबरू हुए तो इस दौरान उन्होंने इंडिया गठबंधन से नाता तोड़ने को लेकर कहा कि वहां कोई काम नहीं हो रहा था। हम कह रहे थे कि यह नाम ठीक नहीं है, अब हालात आप देख सकते हैं, उन लोगों ने एक काम नहीं किया है, इसलिए अब हम जिनके साथ पहले थे उन्हीं के साथ रहेंगे और बिहार के विकास के लिए काम करेंगे। सीएम नीतीश के इस बयान के बाद यह साफ है कि उन्होंने इंडिया गठबंधन के इस नाम को लेकर भी आपत्ति दिखाई थी, लेकिन उस इसे सभी ने नजरअंदाज कर दिया। सीट शेयरिंग को लेकर भी कई बार मामले फंसते दिखाई दिए, जिस वजह से सीएम नीतीश एनडीए में शामिल हो गए। राजद नेता मनोज झा ने बिहार सरकार से की यह मांग। महागठबंधन की सरकार में 10 लाख नौकरी के वादे किए गए थे। इस वादे के तहत शिक्षा विभाग समेत कई विभागों में युवाओं को बड़ी संख्या में नौकरी दी गई, लेकिन महागठबंधन की सरकार टूटने के बाद राजद और जदयू दोनों पार्टियां लेकिन महागठबंधन की सरकार टूटने के बाद राजद और जदयू दोनों पार्टियां ही इस नौकरी को देने का क्रेडिट लेने के चक्कर में है। यहाँ तक कि सीएम नीतीश ने भी अपने एक बयान के दौरान कहा था कि रोजगार देने का काम जदयू ने किया और इसका क्रेडिट राजद ले रही है। अब इसी बीच राजद नेता मनोज झा का बयान सामने आया है। दरअसल पार्टी प्रदेश कार्यालय में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान मनोज झा ने कहा कि Nitish Kumar और उनकी सरकार में शामिल लोग तेजस्वी यादव से जमकर राजनीति करें, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन राज्य सरकार युवाओं के सपने से खेलने का काम नहीं करे और और विभिन्न विभागों की लंबित रिक्तियों को सरकार जल्द भरे। अचानक तबीयत बिगड़ने के बाद अब खतरे से बाहर हुए भारतीय खिलाड़ी मयंक अग्रवाल। भारतीय क्रिकेटर मयंक अग्रवाल की अचानक अगरतला से सूरत के उड़ान भरने के दौरान तबीयत बिगड़ गई थी, जिसके बाद उन्हें त्रिपुरा के स्थानीय अस्पताल में भर्ती करवाया गया था। हालांकि अब मयंक खतरे से बाहर हैं। उन्होंने अपने आधिकारिक एक्स पर इसके संबंध में एक पोस्ट भी शेयर किया है। यहाँ उन्होंने लिखा है कि मैं अब बेहतर महसूस कर रहा हूँ, वापसी के लिए कमर कस रहा हूँ। आपकी प्रार्थनाओं, प्यार और समर्थन के लिए आप सभी को धन्यवाद। आप, आपको बता दें कि मयंक कर्नाटक की टीम में रणजी ट्रॉफी 2023-24 में कप्तानी कर रहे हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक मयंक ने पानी पिया था और इसी के बाद उनके गले में जलन की शिकायत होने लगी। स्थिति बिगड़ता देख उन्हें तुरंत अस्पताल में भर्ती करवाया गया था। हालांकि अभी वे खतरे से बाहर हैं। कई कारणों से दर्ज है भारत के इतिहास में आज की तारीख। कलकत्ता बंगाल क्लब की स्थापना 1827 में हुई थी। दिल्ली के सबसे पुराने कॉलेज सेंट स्टीफन कॉलेज की स्थापना अठारह सौ इक्यासी में हुई थी। डाक बीमा योजना अठारह सौ चौरासी में लागू हुई थी। असहयोग आंदोलन तेज करने की जानकारी महात्मा गांधी ने 1922 में भारत के वायसराय को दी थी। भारत में यूनिट ट्रस्ट की स्थापना 1964 में हुई। भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विमानपत्तन प्राधिकरण का गठन 1972 में हुआ था। राष्ट्रीय संवाद समिति समाचार का गठन 1976 में हुआ था। भारतीय तट रक्षक बल का गठन 1977 में हुआ था। भारत के पहले राष्ट्रीय खेल संग्रहालय दिल्ली की स्थापना 1977 में हुई थी। मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया में भारत के महेश भूपति और सानिया मिर्जा की जोड़ी ने 2009 में पहली बार मिक्स्ड डबल का खिताब जीता था।
चार देशों के Punjab gold cup hockey tournament में 2009 में भारत के न्यूजीलैंड को दो शून्य से हराया था। भारत में पहली बार एक फरवरी साल 2017 में सुबह ग्यारह बजे देश का आम बजट पेश किया गया था। साथ ही तिरानवे साल बाद भारतीय बजट के इतिहास में रेल बजट को आम बजट में फिर से शामिल कर दिया गया था। आज के वायरल खबर में हम बात करेंगे तीन दिन के साप्ताहिक छुट्टी के दावे के बारे में। इंटरनेट के इस जमाने में कई ऐसी खबरें हैं जो वायरल होती रहती हैं, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। आज संसद में बजट पेश होने वाला है, लेकिन उससे पहले सोशल मीडिया पर बजट को लेकर एक खबर वायरल हो रही। इस खबर को लेकर यह दावा किया जा रहा है कि पेश होने वाले इस नए बजट में केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन बजट 2024 में तीन दिन वीक ऑफ पॉलिसी का ऐलान करने वाली हैं। लेकिन जब हमने इस खबर को लेकर पड़ताल शुरू की तो हमने पाया कि पीआईबी फैक्ट चेक ने इस खबर को पूरी तरह से फर्जी बताया है। साथ ही इस खबर को शेयर करने से भी मना किया गया है। यदि आपके पास में इस तरह की कोई खबर आ रही है तो उसे सामने वाले को शेयर करने से मना करें और खुद भी शेयर ना करें। व्हाट्सएप पर सेफ मैसेजिंग के लिए अपनाएं ये तरीका। चैटिंग के लिए मेटा के पॉपुलर चैटिंग ऐप का इस्तेमाल करते हैं तो आपको अपनी सेफ चैटिंग का पूरा ख्याल रखना जरूरी है। यूजर्स की सुविधा का ख्याल रखते हुए चैटिंग ऐप पर कई फीचर्स पेश किए गए हैं। अगर आपके व्हाट्सएप पर अनवांटेड मैसेज बार बार आते हैं तो तुरंत उस स्थिति में यूजर को ब्लॉक कर दें और रिपोर्ट कर दें और साथ ही किसी भी अनजान शख्स से निजी बातें और बैंकिंग की जानकारी साझा करने से बचें। और अगर आप निजी जानकारी साझा कर भी देते हैं तो अपनी सुविधा के मुताबिक 24 घंटे 7 दिन और 90 दिन की डिसअपीयरिंग सेटिंग कर सकते हैं। इस फीचर की मदद से एक समय के बाद चैट खुद डिलीट हो जाते हैं। इसके साथ ही कई बार यूजर्स अपने खास कॉन्टैक्ट से चैटिंग के दौरान प्राइवेसी का ध्यान रखना चाहते हैं और अगर ऐसा नहीं करते हैं तो किसी तीसरे कॉन्टैक्ट का प्रवेश चैटिंग में परेशानी पैदा कर सकता है। इसलिए प्रोफाइल पर ऑनलाइन स्टेटस शो होने की सेटिंग को चेक कर ले। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उसके जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस दरोगा समेत SSC जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल विज्ञान, current affairs और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांच सवालों में आपने कितना सही उत्तर दिया है यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो हमारा पहला सवाल है, किस राज्य में चौथे रूसोमा ऑरेंज फेस्टिवल 2024 का आयोजन किया जाएगा? ऑप्शन ए है असम, ऑप्शन बी है मणिपुर, ऑप्शन सी है नागालैंड, ऑप्शन डी है उत्तर प्रदेश। इसका सही उत्तर है नागालैंड। उनहत्तरवें फिल्म फेयर अवार्ड 2024 में किस मूवी को बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है? ऑप्शन ए है एनिमल, ऑप्शन बी है ट्वेल्थ फेल, ऑप्शन सी है जवान, ऑप्शन डी है फुकरे थ्री। इसका सही उत्तर है ट्वेल्थ फेल। हाल ही में कौन भारतीय सेना की पहली महिला सूबेदार बनी है? ऑप्शन ए है अवनी चतुर्वेदी, ऑप्शन बी है मिताली राज, ऑप्शन सी है प्रीति रजक, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं।
इसका सही उत्तर है प्रीति रजक। गया शहर किस नदी के किनारे स्थित है? ऑप्शन ए है सोन नदी, ऑप्शन बी है फल्गु नदी, ऑप्शन सी है गंडक नदी, ऑप्शन डी है कोसी नदी। इसका सही उत्तर है फल्गु नदी। महाबोधि मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए है patna, ऑप्शन बी है राजगीर, ऑप्शन सी है vaishali, ऑप्शन डी है बोधगया। इसका सही उत्तर है बोधगया। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है सुकुमार सिंह, मंजय कुमार, विकास दास, प्रकाश कुमार सोनी, भरत प्रसाद, निराला कुमार, समीर राज, रंजित मिश्रा, अंकिता सिंह, अनुज यादव, मोहम्मद साकिर हुसैन, रीवा, कामिनी शर्मा, रवि कुमार राम, मोनी कुमार, पंकज कुमार दास। इसके साथ ही बढ़ते आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आज के बजट सत्र से आपको क्या क्या उम्मीदें हैं? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।